नमस्कार SRK Knowledge Foundation अंतरगत SRK Institute of Skills ना उपक्रम में September महिना ना पहला समभार थी एटले के आज शरू थाता जीवन सानिध्य पर्व मां सर्वे नू सादर स्वागर छे आप सव पधारियन ओनेरो आनन चे आपने आपना पोताना माटे जी थोड़ी ताड़ी ओव गाड़ी लएए तांकियो सो मच गीता सानिध्य नी अपार उर्जा थी भर्या भर्या आपने सव अने आ विस्डम हॉल जे आज थी हवे पची बाहुवन अठवाड़ियमा टेक नवो यगन अपने शरू करवा जही रहा छे जे मा विश्वमा दंत कथा रूप बनी गएला महान व्यक्तित्वो ना जीवन विशे तेमनी जीवन कथा तेमनी आत्म कथा विशे अपने जानवाना छे वेल एमना जीवन सानिद्य जईए एमनी समीप जईए एला वो मेडविया अपनी पोतानी जातने समरुद्ध करिये आजनु प्रत्वम सानिद्य जे मारी हकिकत जे कवी नर्मदनी आत्म कथा चे अने तेने प्रस्तुत करवा माटे आपनी साथे जे सुन्दर मजाना वक्ता उपस्तित थाया चे सतीश भाई गंस्याम भाई व्यास ताडियोनों गडगडाट करी एमनों स्वागत करिये आजनु पहलू सानिद्य मारी हकिकत मारी हकिकत ने रजु करवा आपनी साथे जे उपस्तित थाया चे सतीश भाई व्यास एमनू हरियाड मेमेंटों थी स्वागत करवा माटे आजे आपणी साते उपसी थाया छे गोविन काका आपणा सवना प्रिय तेमना वहू शुड़ी स्वीटी बेन धोड़क याने एमनी साथे दुरूवी बेन नारो लातो आपने विनंति क्या पधारो आ अने आपणे सव हमेशा करिये छे तेवी एक नानकड़ी एकसेसाइज करिये थोड़ी ताड़ियो वगाड़ी ले ये बेठा-बेठा कसरत करवा ने अनोखी रीत छे सतेश भाई विशे व्यात करू तो एमनो जन्म छे अमदा वाद जिल्ला ना रोज का गाम मा सतेश भाई विशे कहूं तो वतन अने अभ्यास एमनो सूरत माचे अमदा वादिनी गुजरात उनिवर्सिटी माँ तेव व्याख्याता रीडर प्रोफेसर अध्यक्ष थायाचे निवरुत्ति पछी पन एमने पोतानी प्रवरुत्तियों क्यारे अटकावी नथी 32 स्विध्यार्थ वेमना मार्क देशन हिठड़ पीएश्डी कर्यूचे अग्यार नाटको त्रोण एकांकी संग्र हो पंदर समिक्षा ग्रंथाने सत्तर संपादोनों आतो नोंधेली बाबत चे वन नोंधायली केटली बधी बाबो तेवी हशे जे हजी उगणवानी जानवानी बाकी छे अकादा मीना पांच अने साहित्य परिशद न त्रोण पारी तोशिकों एमने मड़िया छे नाट्य लेखन माटे नर्मद चंद्रक पणे मने प्राप्त था उचे तो कवी नर्मद विशे जनावा माटे आना थी वधारे उच व्यक्ते बिजा कोण होई शके आपड़ी साथे पण सत्यशबाई नुँ व्याख्यान आपणे सांबढ़िये मारिये ए पहला जीवन सानिद्य शूँ छे आ विचार के मावियो आ विचार बीजने आकार आपनार विचार बीज वावनार तो बट अपणा बधानार जवाहला गुविन काका छे पड़ ए विचार बीजने आकार आपनार, SRK Knowledge Foundation ना प्रेसिडेंट श्री कमलेश भाई यागनिक नो विननति करीश के आप आवो अने जीवन सानिध्य विशे आपना वीचारों अमारी साथे शेर करो हरिंद्र दवे आपणा जानिता कवी एनेक सुंदर वात करी छे अने अमा खास करिने जयरे बीनी वात करी ते नेक सुंदर वात करी के वेर्याम में बीज इहीं छुटे हाथे हवे वादल जाने अने वसुंदरा बीज वावानू काम गोविन्द गाका नूँ गोविन्द गाका है कई केटलाई बीजो एवी आम मुफली सी थी एवी अमीरी थी ठेर ठेर वेंचे आजे अने बीज माँ थी कोई बीज अंकुरित थेया कोई बीज अंकुरित थेया अने मोटा वट प्रुख्षपन बन्या अने कोई कदाच मुर्जाया पना से पच्छता अविरत एमने आ यात्रा हमेशा चालो राकी जे बीज बस एक वार आप फ्यांकी दिदा पची तरफ सामे जोवानू नहीं अनलेस कहीं जरूर पड़े कईक एवाज विचार थी एमने एम किदू के मारू जीवन बे समांतर प्रवाओनी वच्चे जीवाई रहू जे एक तो भगवत गीता अने बीजा गांधी जी अने एमा पन गांधी जी नी आत्मक था मारा सत्यना प्रयोगो गोईन काका सात्मू धुरन बनेला अने वांचन मां मात्रन मात्र एक एमें आत्मक था अने जीवन चरित्रों सिवाई बिजू कहीं वांचियों जीना थे इतले गोविंद काका नी साथे वाद करता कि आपने कई प्रकारनी प्रवरुतियों करवी जोई है इतले बहुत साधारन पड़े हैं बहुत सहज रीते एमने किदू के गीता ने गांधी जी आप बेना चोख्ठा मरहीने तमें कई करो अन्य एना फर्ल रुपे आपने एक वर सारी रीते कोई पन एक दिवस पन आपने खाड़ो पाड़या वगर सतत आपने काम आज दिशामा कर्यों अन्य आजे आ जीवन सानिध्य आपने मानवा माटे जैरे आजे अन्य जीवन सानिध्य होए आत्मकता होए आत्मचरित्र होए त्यारे सूरत मा रेता लोकों ने बे तरत तज आपना मगजमा आवे एक कहा तो गांधी जी नी आत्मकतादी शरू थाए अथवा नर्मद नी आत्मकतादी शरू थाए सूरत होई एकले नर्मदज एकनम चौकस अज़ा दू अने एमा पढ़न में फौन करयो सतीस भाई ने के सतीस भाई चौविस में तारिक है तमें अवेलेबल चो अवे सतीस भाई जो मानस चौविस ऑगस्ट भुलीज ना शाक है तो के नर्मद भी से बोलवानू चै अज़ी तो आपने फौन करयो अने फरिवार वात करी के सूरत च्छे तो आमने किधु के हमना तमें बोलवानू बंद करयो चैपन तमें मारी जे नबडी कडी छे एना उपर हले करीो चैरिक है अने अने ध्यान माराखी ने आ जीवनसानियद्य डों कारो다가 कार्यक्रम आमें बहु मेहनत बहु करी और आमें एव नक्की करेलू कि आपड़े एवरेज एज ग्रूप आ कार्यक्रम नी अंदर त्रीस नी होई एव आपड़े राखिए कारण कि आ आना थी वधारे सारू सिक्षन होई ज न सके एक तो दिग्ज बोलवा वाड़ा और आपड़े समझवाना चे जानवाना चे एक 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 व्यक्ति ये लेवी एटला मंटे जूई है और आपड़े ए बाराम मा जवाबदारी लईने अजे यहां दस पंदर व्यक्ति हो अमारी याना चे केटली उत्साई चेहिए यहां को आभार तैंक्यू बरी मॉच बदा आपड़े समय नो लेता कवी नर्मद नी चार पंग्तियों कहीश आने पची हूँ आमन त्रण आपिश सत्तिश बाईने शिक्षक एटले सरस्वती माता याद आवे और नर्मद ये पन कलम न खोड़े माथू मुक्यतू राइट तो एमने जे मा सरस्वती ने प्रार्थना करीश आजे हूँ पन एज प्रार्थना करीश आने सरे किदू एम वधार एने वधार यूत आमारी साथे जोड़ाई एवी प्रार्थना सरस्वती माताने चलने करू अने नर्मद शूं कहीशे हूँ गातो रहू गातो प्रणव लिला तव प्रसादेशार दा तुही गुर तुही विष्णू तुही शिव नारायन ध्यान भक्ती योग ज्नाने विविद रूपे दर्शन रहू गातो प्रणव लिला तुझ प्रसादेशार दा नमस्ते सवने फरिथी एकवार आवकार अने हवे आमंत्रेत करिये सतीश बाई ने सवासाथ सुधी आपने एमनी वा मुक्ति योथी प्रारम करीशू। जोष मलीहाबादी नो यमने यादो की बरात नामे एक आत्मगथा लखी चे जैना उपर पाकिस्तान मा प्रतिवन धातो। अने भारत मां आ आत्मगथा मलती नती आजे। तो आजे बात रजू थाई रही चे। पोता नहीं साथे मुकाबलाने एक इतली अगरी होई शके। ए आ आत्मकथा कारो लख्याना अनूभव पची आपनी आगल रजू करी रायाचे। अत्यारे आपने जानिये चीए के आम सेल्फी नो जमानों चे। भारम भार आपने ठेर ठेर सेल्फी साथे व्यक्तियों ने जोईये चीए। दरेकने पोतानी छवी जोवी छे। केम आउँ थायू हशे। एनी चर्चामा ना जईये। पना एवोश समय छे। जारे व्यक्ति पोतानी जात साथे वदारेमा वदारे मुकाबलों करी रही छे। आपने बदारे खबर छे के अत्यारे फिल्मों मां बायोपिक नू महत्व बदिय। कोई ने कोई व्यक्तिनी जीवन कथा उपर थी फिल्मों बने छे। एवाज जीवन नायकों उपर थी नाटकों थाई छे। केम आउथ हवा माड़िय। अन्य आखा विश्वमा लाइफ राइटिंग अत्यारे बहुझ मोट्या प्रामान मां देखाई से। कल्पना जगत थी के कपोल कल्पित थी जाने के लोकों उबाई गया छे। एमा भरोश हो नाथी पड़तो। ए बास्तविक नाथी लागतू। एटले केटलाकने एम लागय। कि आपड़े नकर जीवन साथे मुकाबलो थती रचना होने कोई ने कोई माधियम थी रजु करिये। अने इटले सांप्रत समय मा आ प्रकारना जीवन लेखन नो महीमा बहुझी छे। ए आत्म कथा लेखन होई कि जीवन कथा लेखन होई। हवे आत्म कथा ए आपनो भारती प्रकार न थी। जीवन कथा होँचे भारत माँ चरित्र नायको विशे संस्कृत सहित्यमा जूना गुजराती सहित्यमा गणू लखायूँचे। पण गुजराती सहित्यमा पोताने विशे वात करती कोई व्यक्ती जोवा नती मलती। एकलूद नहीं, समगर भारत मा आप प्रकार बहुझ मोड़ो आवयो। जे कोई आवा प्रकार हो हुए छे सहित्यमा एने संस्कृती, समाज, धर्म, राजकीय, वातावरन एनी साथे संबंध हुए छे। यह वगर कोई कला प्रकार के सहित्य प्रकार उद्भवे नहीं। जमके गर्बो होई तो गुजरात माज थाशे। यह अपड़ी संस्कृती साथे संकलाएलो एक प्रकार छे। त्यां तो ठेट इस वीशन 400 माँ स्वजीवन निरूपन ना प्रसंगो सेंट ओगिस अगस्तीने रजु करियाचे। यह वखते पने एमनी पासे आ ओटोबायोग्राफिक शब्द न थी। पस पोतानी बात करवी। पोतानी जीवन साथे संकलाएली पोतानी थायला अनुभवोनी। आधारे अन्य लोकोंने उपदेश आपवो। सेंट छे इतले तो उपदेश आपशे। मारा जीवन मा आऊ आऊ थायूचे। तमारे आऊ करवी। पोतानी डाखलो आपवानो लोकोंने गमतो होईचे। तो इतलु जूनू स्वा कथा लेखन मलेचे। पन संगना न थी आवी। जैने आपडे अंग्रेजी मा ओटो बायोग्राफी कहिए इचे। एतो अडार्सोने अडार मा पहली वार टौड नामना एक स्वमिख शके आपवेली संगना चे। एना पहला बायोग्राफी शब्दा आवे हो चे। 1683 मा ड्राइड़ने वापड़ेयोंarchy.. 1883 मा अडार्सोने जानियेंची है कि 1864 मा तो नरमत जणमें हो, अडार्सो ने 66 मां एने जारे मारी हकीकत प्रगट करी त्यारे पहली बार आपनने आत्मक अथा शूँ छे एनी खबर पड़ी आडार्सो तेतरीस ना जे वर्षनों में उल्लेक करें उने बहुँज महत्वनों छे पुर्व मां अडार्सो ने 33 मां एक सूरिय अस्तपा में छे जो पुर्व मां अस्तपा में छे पुर्व मां अडार्सो ने 33 मां एक सूरिय अस्तपा में छे अने एज वर्ष मां पष्चिम मां एक सूरिया नो उदाई थाई छे ए अस्त पामतोर सूरिया ए राजा राम मोहन रहे अने उदाई पामतोर सूरिया ये आपनों भीर नर्मत अने गुजराती साहित्यमां एक मात्रा व्यक्ती ये भी छे साहित्यमां जनी आगल भीर लागे आ एक छे जैनी पाचल भीर लागे छे एवा पन छे पन आ एवो मानस छे जे भीर नर्मद तरीके ओलखाया वने विश्वनाद बट्टे एनू चरीत्र लख्यों त्यारे पन शिर्षक आजाप्यों पुस्तक नू भीर नर्मद पहली वार ए गुजराती शहीत्यमा मात्रा आत्मा कथाज लावयो एवो नथी पहली वार ए निबंध पन लावयो निबंध पन आपड़ो प्रकार नोतो भारतिय परंपरा मा निबंधो न थी आज गाला मा नर्मद जारे लगतो थे यह पाछो अडार सोने तैपन मा ठेट केम निबंध नोतो अने केम आवयो ने आववा थी कईू परिवर्तन आवयो भारतिय संस्कृति मा एई पन आपने समझ भू जोई है निबंध ने आत्म कथा वच्चे तोड़ू सामिया छे निबंध मा आपन व्यक्ति पोतानो दुरुष्टी कौन रजू करे छे जो व्यक्ति नो पोतानो दुरुष्टी कौन न आवे तो यहने निबंध केवायद नहीं निबंध कोई बीजानो लखे लो आपनो न गणाई आपने आपनों ज लखवो पड़े और यह आपने त्यारेज करी शकिये ज्यारे बानी स्वातंत्र होए और यहनी जोड़े जोड़े व्यक्ति स्वातंतर होए एव अगर निबंध न थाए जे प्रजा आम मुल्य समत्ती होए ए प्रजा निबंध पासे पहली जाए आपने थोड़ा मौड़ा शिक्षित थाया व्यापक अर्थमा शिक्षित नोताय हो नहीं आपनी शिक्षन नी एक जूदी परंपरा हाती सधी हो थी चालती पन आ अर्थमा जारे आपने समग्र संस्कृती ने जोटा थाया त्यारे आपने निबंध नी पासे पन गया और ए काम पन आनेज करियो क्यांकि एना जेव व्यक्ति स्वातंत्र एक पुर्वे आपने आपना परदेश मा जोगा नथी मलियो गांदी जी तो बहुं दूर चे आजी एना किट्ला है वर्षों पहला व्यक्ति स्वातंत्र आने वानी स्वातंत्र सुथी पहुची कहयो चे अने एकलूद नहीं आ कथा लखेचे त्यारे पण एक मोटू विदान करी रहे होचे कि मारी नजीक रहे लिए केकलिक व्यक्तियों विशे तो हूं बदू नहीं कहो पण मारा विशे तो जेकें कहीश है बदू साचूज कहीश आज इस सत्य पासे जवानू एनू बलन हतूने एपन गांधी जीती केकलू वेलू हावे होचे अने आत्म कथा सत्य विणा नहीं थाई शके आत्म कथा क्याम अगरू पड़े चे डर मने महरोज रहतो होई चे क्याम काच मां चेहराने जोयो होई चे आतला माटे डर लगे ना आपड़ो मुकाबलो करवानों चे अने आ मुकाबलो बाहिय नती अंत्रिक्षे अपड़े तो गीतापाथ तो आखो वर्ष करेयो चे ना अने पंदर मा अध्याय मा अहम वैश्वा नरो आवे चे आध धक्दक तो वैश्वा नर हतो हा अगनी नी ज्वालाओ थी भरेलो हतो पन ए वो अगनी हतो जे दजाडवानों तो मागतो है प्रकाश पूरो पाडवा मागतो हतो ए आ नर्मदनी भुमिका हती ए गालाने ज्य प्रकाश पूरो आपनी हकीकत आपने लखवी एवो चाल गुजराती भाशामा नथी नवो दाखल करवो आपनी हकीकत आपने लखवी एवो चाल गुजराती भाशामा नथी नवो दाखल करवो आपनी हकीकत आपने लखवी एवो चाल गुजराती भाशामा नथी नवो न अने एक धखारा हाता है ने, साहस करवा हाता है ने, तो निकली पड़े हो छे, त्यारे एकलो छे, गांदी जी साथे तो अनुयाई हो छे, आखो देश जोडाय हो छे, आम अनस जारे मुकाबलों करे छे, आ बदा दूशनों सामे, त्यारे एकलो छे, बैचार मित्रों छे, अ इम्मत हारी गया चे तो आमा एक एवू अपूर्व साहस्ते एखलो जाने रे चे ना आपड़ो तो टागोर नू ये तो एने किटलू भेलू चरिता अर्थ करी दिदू छे आ नर्मदे एने आ रचना करी आ शिर्शक एने आप उने अजू आत्म कथा संगना स्थीर नथी था ये विचार करया करे जगे शू करवू तो एक साधी साधू शिर्शक आपी दिदू संस्कुरूत नो गनाता चे धार्यू बैदिक परंपरामा उच्छे वेद पाठी परंपरामा जन्म चे नागर गनातीमा जन्मे चे पहलू आखू प्रकरण तो नागर गनाती नो इतिहा आपवामा पसार करे चे इतला माटे नहीं के पोते हावी महान गनातीमा जन्मे चे येने कहू पन छे उटली मोटी गनातीमा जन्मे चे ये बढ़ाई हाकवा माटे हूँ हान अति लगतो येनू प्रयोजन तो ये पछी सिद्ध करवानों चे जनू उल्लेक आपड़े करी तो खबर चे इने संस्कृत कई संगनाव आपर भी जरूर पड़े तो अंग्रेजी तो अभ्यास करी ना आवे हो चे आटो वायोग्राफी शब्द है इने खबर चे पन तो ये आना थी करवू इने एने एने एम चे के मारे मारी गुजराती मा लोकों सुधी वाद पहुच आत्म कथानी भाषा पने एने एवीज राखी चे आपड़ा तलनी अहीनी चे किकली ये जग्याये सूर्ती शब्दो वारम वार आपने सामे मले निबंद लखे चे त्यारे नहीं जोगा मले शिष्ट संस्कृत तच्सम पदावली वाला शब्दो निबंद मा चे एज व्य आत्म कथा लखे चे आने लोकोषुधी पोता नी बात पोचाड भी चे त्यारे भाषा नू अक्कू स्वरूप बदली नाके चे ले के भी रमानी शखे जे बाषा ने जरूर नाटक वाला करे ने वू कपिल भई जरूर पड़े तो तत्सम शब्दों मा या खू नाटक च सम्बलावियए ज्यने कारने कदा चे नथी करी शक्यों पर एकदम साधी भाषा सूरती सब्दों तो इटला बदा चे आपने आज तो आपनी पास हया आशब्दों नथी राया ने अर्थ जता रहा चे और अहीं तो आपड़ा ये बदा शब्दों जता रहा चे हवे आ प् एवी एक परिस्तिती पन छे अत्यारे तो, पन ए जुदो एक संस्कृती ना समन्वाई ने कारण ने जुदी थाई रहे ली कोई भाषा ने अत्यारे आपने सांबलिये ची, एटले ए शब्दो अत्यारे सूरत मा नाई च्रमलाता हुए, एवा गणा शब्दो आ रचना मा छ संस्कृती तो, आपने सांग्वाई अपने इन बापाज सब्द वापरे चे ने बापाज वापरे चे, बापणी शारके हो था अत्ने पिता ने आबदू हतू अतनी आपणी वाची, पन न, सूरत मा, दक्षीन गुजरात मा, पिता ने पन तुकारेज बोला अई तो, और जी केटलिक जग्या है, हे बापा तू कहां गई लाओ, आज आपड़े सांबल ही एचे, तो नर्मद आप भाषा माती निकलवा नती मागतो, यहने आज तल नू साउंदर ही एचे भाषा नू, यह पन आत्मकथा ना माधियम ती प्रगट करूँ जे, यहने पासे कोई निष प्रामशह चाले पहला, यहने तो प्रकरन संगनापन न थी वापरी जुआ होए, आपनी पासे तो अध्याय सर्ग आवी संगनाओ हती विभाग पड़वा माथे, नर्मद ने कहीं यहां बहु अनुकूल नती लागयू, यहने पेलू मॉडेल नती लेवू संस्कृत, अवू तलनु गुजराती एने मा उभू करवू चे, गुजराती मा लोको लगता थाय, बोलता थाय, ए दिशा मा यह सभान ता पुर्वक प्रायत्न करेचे, इतले एने विराम शब्द वापरेओ, प्रकरन बदले, पहलो विराम, बीजो विराम, औने पहला बे विराम बर अच्छो श्रम नथी करियो शोधवा माटे, अने एक पुस्तकों जोया चे, अने एक आधार हो एने पहला प्रकरन मा आपया चे, अने छेवटे, अने एक ये प्रभेद हो चे, क्या-क्या थी आवया नागरो, गुजरात मा पहला क्या प्रवेश्या, कोई वड नगर मा गय गया, कोई वीष्ण नगर मा गया, त्याहां थी भागता-भागता गया गया, भागवाना काराणों ए आपतों जाईचे, अपनों आखो सांस्कृतिक इतियास, ए गाला नो आ पहला प्रकरन मा आउंशिक रिते, ए मुकी आपये चे, इले एक चित्र मले चे आपनने, के वि ठेट सावराष्ट्र सुधी पहुचवा माड़या, कि तलक सूरत मा आवी ने स्थीर थाया, कि तलक जुनागर बाजु गया, कि तलक भावनगर बाजु गया, आप अब अबदी ज भीगतो, क्रम शह आपनने पहला प्रकरन मा माले चे, अने यहां थी बे मुख्य भेद और बेख्शुक नागरो, आप मुटा चे, आप अबेद उप मुटा चे, तो एक वर गए वो हतो जे भीख्षा मागवानु काम करता हो होई और एक गुरुहस्त, यह भीख भीख मागवाना जाए, यह क्यांक ने क्यांक शासन साथे जोडाईल हो होई, क्यांक अधीकारी, अमलदार होए, क्या हिसाब नीस होए, क्या दिवान होए, आवी महत्वनी जगाए केटला गोठवाई गएला नागरो हता, ए जे बदा हता, एक गुरुहस तो तरीके ओलखाता, अन्ने नर्मदने आ सहेतु के हूँ छे, क्या मैंने आ कर्यू भूमी का समझवन, एक एक लेख कलासाते संक्राई लिए एक व्यक्ति जरे, कशुक पण मांडे छे, सब्द तरीके, त्यार एक चौकस प्रयोजन होए इसे, अन्ने प्रयोजन पडेलू छे नर्मदना मन मा, एना पोताना परिवार मा एक आवो प्रसंग आवेलो, नागरी नियात नू जमान एक तरफ गुरुहस्त नागरो बैठा हाता, बीजी तरफ भिक्षुक नागरो नी पंकत हाती, और मोटे बागे साम सामे ने तोड़ा दूर पन बैसाड़ता, साथे बैसातू पन नहीं, एमने काचली धारन नोती करी, ब्लाउज नोता पे रहा, मतर एक ओड़नी नाखी ने इस तरीयो एक जग्या ये बैठी, अवे आरिवाज हातो, गुरुहस्त नागरो नी तरीयो काचली पहरी ने आउती, बिक्षुक नागरो नी तरीयो काचली वगर आउती, अने पछी पीरस नारा आती, पशार था ना ये जोही ने नर्मद ने, नर्मद आपदू उपर थी जोही रहयो चे, पुता ना गर्मा थी, अने थायो के आतो ना चाले, इटले आदेश आपी तो उठी जाओ, आपने नती जम्बू, गर्मा आओ और फरी काचली पहरी ने जाओ, तो जाओ आपने जम्बा बैस भूँ साथे लडवू होए, ये गणी बार पहली लड़ाई पोताना गर्थीच करवी पड़ती होई चे, तो नाखलो बैसे ने, तमारा गर्मा तो जूहो, येम कोई के, तमार द्याती शरू करो, पछी आई, आमारा उपर जरा रुवात जमाओ जो, तो गर्थी ये ने शरू करि आमली रानमा आजे पना हजी, अपनी जयुनी, एकन आपर रुषया अपरू संवस्त्धा छे, मारू पना गलियों मा गयु छ छे, आपने अपने गनी बंदीखोंवर होई, अमबा जी औरोड होई के बाला जी रोड होई के आमली रान होई के वाडी पढ़िया होई के खप बेध पाठ करया चे ने, अने घणू वाँची चुकियो चे, रुगवेद ना किटला क मंड़ो शरु आतना ये वाँची गयो चे, अने कंठस्त करया चे पाचा, क्यांकि आपनी तो हती पन आज परमपरा ने, स्मृूती परमपरा हती, स्मार्त अता बदा अपने, याद रा बालाकोने आवड़तु है तो खुश था माता पीता, अने आवड़तु है ले किटलाक नहीं पाथे, बोलावड़ा आवे पन खरा पजी वड़ी लो आवे तेहरे, एम एनी पासे, वड़ी लो ये वेध पाठ करावड़ावयो, अने पची बदा ये बहुच प्रशस्ती कर अने उच्चार नी आवड़ी, त्यारे एने एक वाक्या लखियू छे आत्मकथा मां, मारी वेध नी बननी वखानाई, जो ये नवो शब्द आपयो, मारी वेध नी बननी, नथी आपणी बदे शब्द, एने बनावाना चे नवा शब्दों, एने गुजराती बासाने एवो एक शब्द चे लागनी, नर्मद है आपयो पहली बार, ए पहला शब्द नोतोव अपरातो, भाव, संबेद ना, अवु बदू आपणे आवड़तो, पन लागनी शब्द पहली बार नर्मद लई आवेओ, स्वदेशा बिमान पहली बार लावेओ ये, जे आपड़ इतो तो देश टकी नाशके, पन ए स्वदेशा बिमान, शब्द आपनारो नर्मद चे, एने विशेक आखो निबंद लख्यो चे हैंने, स्वतंत्रता नामनो एक निबंद लख्यो चे, आज संगना पन अत्यारे जे अर्थमा आपणे वापरिये चे, आजादीना आर्थमा ए अर्थमा संस्कृत मा नथी वापराई, जे नर्मद पहली वापरिये चे, तो आउ बदू काम पने करे चे, तो बेद पार्ट करे चे हैंने, बने हो चे संस्कृत, सिद्धान्त कावमूधी बने हो चे अने ए पनेने बराबरा आओडे चे, थोड़ू आ धूली निशालो तो मा पन जाये चे, जिया शिक्षकों थोड़ा गणा विद्यार्थियोंने बनावता हो चे, तिया पन ए थोड़ू थोड़ू बनवा माटे जयी रहो चे, पन एना उपर सौथी मोटो प्रभाहों जो कोई नो पड़े हो हो चे, तो ये पिता लाल शंकर नो, माता प्रमान बहला दिवंगत थाया चे, चे, नर्मद किशुवरा बस्ता मा आवे हो चे, पची थाया चे, पन लाल शंकरे पची, नर्मद ना उचेर माटे प्रशस्य एवी काल जी लिदी चे, आपन एम लागे कि बाप किटली काल जी बालक ने उचेर माटे लई शके, इटला लालन प माताना मृत्यू पची बीजू लगना, अवा संयम थी और नर्मद ना उचेर करे हो चे, अने एक काम करता हाता लहिया नू, लखवा नू, थामकि ए वक्ते तो अक्षर्ग्नान बदा लोकों पासे ना तो ये लोकों ने लखता आउड़े, आमनी बासे लोकों लखा होता, नकलो करावड़ावे, दार्मिक पूस्तकों नी, काईदावोनी बासामा केंग दस्तावे जोनी माटे बासाजी करवानी होता, ये पन आवा लोकों पासे लखा होई पड़ती, तो लखवानू काम करे चे, ये मना समय ना उत्तम लहियाव माना एक हाता, लाल संकर, एक बस लखता होई, सवारे दस शाड़ादव से निकली गया होई, साजे छाड़ा शाड़ा चे आवे, आप अची बीजा लोकों केटलू काम सौपी जाए, ये मने पत्रों लखा हुआ ना होई, कंकुत्रियों लखा हुआ नी होई, जन्माक्षरों लखा हुआ ना होई, जरूरिया थाती लाल संकरनी, इटली लखवा माटे सवारे चार वागे उठे, चार थी आठ सुधी लखे, थोड़ो नित्यक्रम पतावे, फरी पाचा थोड़ो लखवा बैसे, साड़ानाव दसनी वच्चे बोजन लईले, जातेज बना होता, पत्नी तो दिवंगत थाया अजु नर्मद ने कहीं बहुत जाजुग बनाव ता अवड तो नथी, और ब्रह्मनों पाचा परमपरा थी स्वयंपा की गया चे, आवडे बदाने बदू, एना कारण येवा नहीं के इमने रसोई मा रस बड़े चे, इटले इमने आवड तो येवा नहीं, पन बीजा न तो लाल संकर रसोई पन बनावे और पची जमीने दस थी, छ शुदी ए व्यावसाई नहीं जगाए जाए, आवया पची दस पंदर मिनिट बैसे नर्मद आशंकर साथे जरा जिवी वातों था येवी करें कि रम्वान हूँ होई तो रमीले, फरी पचा लखवा बेसी जता आठ साढ़ा आठे बोजन करता है नहीं तो ब्राम्मनों सांधिय बोजन करता हुए पन ए विलंबती खाता और नर्मद सुई जाए पची साढ़ा दस अग्यार बार सुदी फरी पाच हुए लखवानों काम करता शु लखतो हासे आमानस और नर्मद ए एक सरस्वाक्य लख यूशे ने माटे लख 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 एज एनो उद्योग यू बेवार नती वाप्रियों लख लख करवो नहीं तो अर्थ बदलाई जाए लख लख करे चाहतो तो तो इनो अर्थ के वेट वाले से के नकाम मू लखे से कि इतला गणु बदू लख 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 करता है जने कोलम हो माने नवलकथा हो माने ये अर्थ मान थी या इतला त्रीजी वार उमेरियों लख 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 एज एनो उद्योग तो आ लालशंकर आटलो श्रम करीं नर्मद ना उचेर नी कालजी लेचे पछी था य विज्या बदा रमता होये, त्यार एक खुणा महुं बेशी रेतो, अने क्यार एक संस्कृत ना पुष्टकोनू बाचन करतो, पिता ने एवु थाई चे कि आ थोड़ू अंग्रेजी बने, थोड़ू अई जाने, अंग्रेजी आवी चुक्या चे, एमना संपर्क मारे, प्र कर्मद मुंबई जवा माटे, माध्यम एक शिक्षन देवा माटे, सरु आत्मा तो, ये मुंबई बनवा माटे निकले चे, आ घटना बहुझ महत वनी चे, गुज्राते, आवा बे स्थानां तरो, हमेशा एना गौरव माटे याद रखवा जेवा चे, स्थानांतर ये एक जगी आई थी, बीजी जगी आई जवू, गणिवार स्थान बदलाई ना ये व्यक्ति बदलाई चे, और मोटी भूमी का आवे चे ना मोटो फेर पड़तो है चे, आ नर्मद नूं बहुझ मोटू स्थानांतर चे, ए सुरत्थी मुंबई गयो, आ फाइद ना शकते ने कारणे जा गुजरात, बंगाल पची तरतत सुधारानी दिशामा आगल बतियो, त्यां हता राम मोहनराय, आपनो राम मोहनराय आपने ए पची, ए तेतरीशना वर्ष पची, एम कोने के पुनर आउतार छे, राम मोहनराय नो, एम कही ये तो ये खोट स्थानां तर छे, और बीजू स्थानां तर तो आपने बदाने याद होए, गांधी जी जो दक्षिन आफरीका न गया होत, तो भारत ने आजादी मौडी मली होत, ना मली होते हो न थी, पन ए ज आफरीका मां नेंडेला ने किटली वार लागी आपने ख़बर छे, आजाद प्रदेश ने संब्रुद्ध करयो, विजा ये देश ने स्वतंत्र करवामा भुमी का बजवे, तो आ, ये मुंबई गयो और बदलाव आववा नो शरू थायो, अंग्रेजी शिक्षन मलवा माडियो, अंग्रेजी शिक्षकों ना परिचाइमा आवयो, कितला शिक्षकों बनाववा हावे, तो आरे गणी बार नर्मद नो ध्यान ना पन हो है अमा, लागे योगो के नो ध्यान न थे, ये लेनी कसोटी पन करवा मा आवे पची, शिक्षकों द्वारा प्रश्नों कुछ वा मा आवे, ये इतार ध्यान क्या चे ये म करीना है, अने नर्मद ये उत् गणी जम शतावदानी होई चाने, एमा नर्मद नी पन, चित्त बृत्ती गणी जग्याए केंद्रित थेली हती, अने गणू बदू जोवू चे, अने गणू बदू करवू चे, तो ये शिक्षकों माना एक दिवस एने गणीत नो दाखलो गणवा आपे चे, प्रारम ना प्रकरणों मा एक विगत आवे चे ना, प्रात्मिक शिक्षन नी विगत मा, बोजवेल, एनू नाम चे, अने बद्धा ये गणी, एक गणे हो दाखलो, बद्धा नी पद्धती करता, नर्मद नी पद्धती जुदी हती, एटले बोजवेल एवू कईयो के आ तारो दाखल खोटो छे, बिजा बदानो साचो आपयो, अने नर्मद नो दाखलो खोटो आपयो, अने नर्मद तो उभो था ही वतानी जगिया एथी, आशे नो खोटो होए, मैं बिल्कुल साची रिते कने हो छे, तमें कोई पन रिते तालो मेल भी जुओ, जो नाम अलतो होए तो मानों कि मैं खोटो दाखलो कने हो छे, पहला कि जा साचो छेज नहीं, ताने आना कोई गूंड नहीं मले, तारे पाचल जाईने बैस होवू पड़ से, तारे वू आतो, ना आवड़े तो पाचल बैसारे, ना आवड़े तो आगल बैस होआनो, आज लड़वार चालती हती, ए द अर्मयान, ग्रेहाम नाम ना एक बीजा गनीत ना शिक्षक पसार था, या बीजा वर्ग मा गनीत बनाऊता हता, अने ग्रेहाम ने थायो, क्या शू चाली रहू छे वर्ग मा अशिस्त जेवू, पूछू यह मने, अने जरा वरिष्ट शिक्षक अता है तले, यहनू बढ़ अने जोयू है, मने, तो केचेच, अ बनाऊ शिक्षक ने कईू, बोजवेल ने कहयो, क्या हम आने खोटता है, आण दाखलो तो हैसाचह होचे, बिभा। बोजवेल कई शेचे, साहिव, और रीत साची निते, पेलो काई आ रीत थी, पर रीत थाई आए, अहल दाखलो थाई आपना आपनी भासा आवी, चकली जेवू नहीं, चली जेवू थाई गयो, तो रुडी प्रयोगो क्या क्या प्रयोजवा, नवा आपना रुडी प्रयोगो, पस्चिमना नहीं, तो इस नर्मत बराबर भासा ने केलववा मागे छे, केलवी रहो छे भासा ने, भासा मातर बो व्याकरन, नर्मद, आ आत्म घथाद्वारा अपन ने आपी रहे होचे. तो आवा किस्था होचे, क्यारे शालाये जवा निकले, त्यारे हजी मनमा पिला माताये धार्मिक ताना थोड़ा संस्कार वावयाचे. आने वच्चे काली का मातानों मन्दिर आवे. त्यारे काली का मातानों मन्दिर पासे ए आम पंगेल पैसी जाये, हे महां, महराथी कोई भूल थाई गयी होई तो माने दे मा techniques करी ने कुईना अन्याई थाई गयो है तो माने थे ख्रमा करड़े, आने ये म करतोकर पोटाना गाल टपली मार्या करता हूँ, पोताने आम मारे कोई कृते, प्रायस्चीत करता हूँ, पाची ये वक्ते कोई बाजू माती पशार थेता है और पूछू के तुम अलिया शू करेचे, त्यारे दिमेती टपली मारता थेगे हो, जेती करें ने कोई जोई ना जाए, तो ये संकोच पन हतो, पन अवी बदी प्रक्रिया थे, भूध प्रेतमा मानतो शरू आत्मा, एवा स्वपना पने आओता, लखेज ये हूँ, मने आवा स्वपना आओता, भूध प्रेतना, कोई दाकान गाम मा लोको मारी रया थे के कोई दाकान कोई ने पजवी रही थे, आवा पन मने अने एक स्वपना आओता हता, तो शरू आत्मा ए बदी आ अंधर्शद्दाव साथे जोडाईलो छे, पन मैं कहूं एम मुंबई जतानी साथे, ए बहुधिक थाई से, रेशनल बनवा तरफ जाई से, एजी बाजतो थायो बदू, एमा ती एन एम लागे छे के आपड़े तो गणू बदू अजू सुधार्वा जेवू छे, आपड़े तो गणा पाचल रहाएाची है, अने ए दिशा माए सक्रिये थाईच, एनी जोड़े पजी थोड़ा मित्रों पन जोड़ाईचे, अने आखी प्रवरुत्ती गुजरात माँ एवी तो चाले छे, दमदोकार अने एकली जड़ब थी, लोकों ने खबर ना पड़ी किया शूथ थाई रहाईचे, विजाईराई वही दे एक लखियू छे, एक बाक्या, कि लोकों बावरु बावरु जोवा माड़े, आज आर सुधारो आवे तो आरे, किया शूथ हावा माड़ियू छे, आनू शूथ अनू थासे आ बदलाव आवे चे कहीं आपने पाचल जाई रहाईची है, आवी चिंता पन, एवख दे गणा लोकों ना मनमा दाखलता है ये लिए, पन आने तो शडू करियू छे, आने पोता ने तो कडखेद कहे चे ने एकला माटे तो, कडखेद, आवे आ सब्दो पन आपने तिया, आगल चादनारों सहिनिक, कि वो होये, बांदी दिती होये, कमर ने निकली पड़िया होये, ये वो आ कडखेद बनी ने निकली होचे नर्मद, सव चलो, जीतवा, जंग ये तो बदू पाचलती आवेचे, कि जही जही कर भी गुजरात, आप पहला वतन पृ सहित यमा, ने मध्यकालिन सहित यमा, पन पोता ना वतन विशे नी चाहना नी रचनाओ पन पहली बार आपन ने जोवा मली, और नर्मद नी आवी रचनाओ द्वारा, जै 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 गर्वी गुजरात जिव काविया आउतू होये, कि सव चलो, जीतवा, जंग आउतू होये, इस यहरे, यह ओम जी वो शब्द, क्या वपरात हो हतो? ओम हतो आपनी पासे, ओमकार हतो आपनी पासे, पन यह जोडी ने यहुँ मिश्रन करी दिदी यह ओम करी ने, कई अर्भी ने फार्सी नाब अबदू भेग करी ने, ओम नी साथ होम लगा दिदी ने जे जुकाओ त तो आरे ते भासाने बदले अखे। जै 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 अंतना तो दंव दंव क्हा बना ने संति कशिण धोल को घूने। आज एंक आज आप नपने बोलता ज नती। एडता फॉडती श sesgo मोपर्तित। आमानस बनावी रहोचे, तो एमाथी आपने बनाव तरफ गया पची, बनाव माथी, एना मूल माँ पन नर्मद नू आ भाषा सम्मार जन चे, तो ए भाषा ने घडी रहोचे, ने केल भी रहोचे, तो अब अवे आने जोयू, के गणू बदू करवू पडशे, तो ए शक्री ये थवा माड़े होवे, पिताये मुंबई जता पहला एनू लगना करावी दितूचे, सगाई थाई से थोड़ी, सामें वेवाई ए वो करी रहा चे के आज वो मुंबई जसे तो पची हमारी दिकरीनू शूतर से, अहीं किकला वर्सों सुदी ये राज होसे, ने आप बनी पहली ना आओ से तो गणा वर्सों जता रहे से, तो ये लई जाये तेया, अथवाथ हमें आहीं बोलाओ जेती करीने ने दांपत्य जीवन, संसार नो शरू थाई शके, गुलाब नाम पहली पत्नीनू, पहली एटला माटे वापर ये चे संगना, के पची बीजी बैतरन थ भानी चे, केटलीक अधीकरूत, केटलीक अनधीकरूत, अन्य आने तो ये सिवाई पन संबंदो राखे या चे, ये पाचो कबूल करे चे, आत्मकथा मा, डर मने मारोज रहतो हुई छे, ये वू नहीं राखवानू, अन्य आम मुकाबलों करवानों छे, मैं जे स्खलनों करया चे, मैं जे विलाशी वृत्ती दाखवी छे, एने पाण हूँ, मारा विशे तो जे कई साचू हशे हूँ, कई शज, ये प्रतिगना लईने बैठों शे, तो कईयू छे ये आने, आत्म कःथा आरी ते बहुझ अगरी वस्तु छे, आत्म कःथा लखवी शेली नती, जीवन कःथा लखवी शेली छे, कोई ना विशे लखवी शेली चे, ये मां साचू खोटू बदूत चाले, पन जारे पोताने विशे लखवानू आवे, तो गणी बार व्यक्ति पोता ना दोशो स्विकार्ति नती होती, होई एना करता ओछा बतावे अथवा, छुपावे नहीं, तो ओछा बतावे, और होई तो क्यार एक बचाव उपक्षपन उभो करे, आ बदाज वलनों नी पूरे-पूरी शक्यता चे, आ मानव से जातने अनि सत्य बोलवानों एक मोटो लाब एचे के पछी बीजी बार जूटू बोलवू न थी पड़तू, जूटू बोलना रे बीजी बार बोलवू ज पड़े, भूली जवाईन है आगल कयू बोले आता है, साचू बोले आता है, तो फरी बदलवद मां पड़े आखो विचा इनो एज रहे पछी, आप बहुच मोटो लाब छे, पड़ एनो मुकाबलो करवो अगरो छे, तो नर्मद ना जीवन मां हूँ थायू तो पहली पत्नी, एक बालक तो अजू मांड एनो जीव बंदायो ना बंदायो अने गर्भपात थायो छे, गुलाब ने, नानी वही न कन्याओ हती, आप अधी शक्याताओ हती यह वकते, बीजीवार पन संतान थाये चे, त्यारे संतान अने पत्नी बंदे जता रेचे, दिवंगत, नती जीवता, तो यह लाबो टक्यो नहीं, दांपत्यानो गाळो नर्मद नो, आने फरी वारे मुंबई जवानो विचार करे चे, पन ये पहला थोड़ा वकत तो रहू पड़े, मासियो करवानो, वर्सी करवानी, आ बदू तो पाछू अपनी परंपरा मा चे, त्यां सुदी मुंबई जवाई नहीं बाछू, माता पन दिवंगत चे, पितायद लगना येनू तो करावी आप यू चे, एक वार नर् आधर, देख वाक्य कैएछे, हे बाप, जो, हे पिताजी आउ नहीं, परम्पुज्य पिता शेता नहीं जा, हे बाप तारिस्त्री मरी गई छे, अनने मारिस्त्री पन मरी गई छे, चालने वैरागिया लए लए है, कि equipped हिए बात करी दहा से, पिला तो वैरागियी थाई च शंकर थवानती देता, बीजू लगना दाइगवरी नामनी स्त्री साते जाया, खरेकर यथा नाम तथा गोण जेवी चे डाइग, बिल्कुल एहने पुतानू नाम पन चरितार्थ कर्यू छे, अने पाच्छल जे कितला नर्मद आत्मकथा पची गणावदा समय एक संवाद आत्मकथा लख्या पची ना त्री जे चोथे वर्षे, अडर्सो अगनो सित्तिर मा लगबग, त्यारे एक मोटो संवाद आवे चे, नर्मद नो अने डाइगवरी संवाद नो ने बे वच्चे जे तर्क चाले चे, ये अपने कोईक वार निराते वाच्वा जेवो चे, न ये गाला में यू थायू, नर्मद विद्वाओनी स्थिती जो इने दुखी थवा माड़े हो चे, बाल विद्वाओ किटली ये जोई है, अने ये लागे चे के आप बाल विद्वाओ अटली परेशान थाये चे, तो ये संदर बे पुनह विचालना करवी जोई है, अने ए अने दिशा मां एने ना बदा मित्रो सक्रियत है अप्रचार करवा मा पहला तो, एक किस्षो बहु जानी तो चे जे नर्मद आत्मकथा मान थी लख्यों पची पाचलती किटला को ये चरीत्रों लख्या है, अने एक किस्षो लख्यों चे नर्मद वादी बातों लोकों ने सामें करी रहो हतो, निबंदो लख्यों माड़े हो हतो, चौपानिया काडवा माड़े हो हतो, त्यारे एक वार बदा ब्रह्मनों ए खासकरी ना अमली रानमा नक्की करियो, कि आ मानस आपना धंदा उपर लात मारवा बैठों चे, आपने शास्त्रों ने आधार एवु कई चे के विद्वा पुनर लगना ना थाई शके, आने आ मानस आपने खोटों पाड़ी रहो छे, आपने काम बगाड़ी रहो छे, आने एकाद दाखलों तो बैशाडी है के चे, जेती करी ने सिधो रहे, आने पछी नर्मत तो पुजा पाट करतो नियमित, आजू आम मूर्त पुजा मां घणा वर्षो शुदी है नोतो मानतो, शरू आतमा, कालिका मातानू करतो त्यारे माने खे, पाचि मुंबई थी आवे चे पाचो, थोड़ो आरिय समाजी थाई चे, त्यारे मूर्ति पुजा नो विरोध पन करे चे, नेना लेखो पन करे चे, पन एज मानस घर वेदोना पुष्टकों नी पूजा करे चे, वैदिक ग्रंथों नी पूजा करे चे, सरस्वती नी पूजा, मूर्ति राकी चे एणे, एणी पूजा करे चे, तो एक वार वेली सवारे नित्यकर्म मा बैठो चे, अने आगली रात्रे ब्रह्मनों नक्की करियो, कि आतिकाले सवारे एनो बराबर पाट बनाविये, One Fine Morning, बराबर सवार मा एने बतावी देए के आब अधी शास्त्रों थी विरुद्ध बात करवानू परिणाम कयो आवे, और बदा निगली पड़ियाचे, लाकडियों लाईने, जे कई हत्यार होए, लाल गूम आखो, और इस समय नी जे कि deva ती हो यह बदी गालो, शुुर्टी गालो ना तो ब्राह्मनों ना मोड़ आवजा दी पाछी, तो नरमाधे शांबले यौ। आप फो तो गोकि लो पता वामा बैठा बेठा बेठा अने एमका अगू जाल जाले जे अगैं गलियों में, अगूति चाली अज करे जाने आपनी गलियों गालों भीना नीचेज किया, इटले दियान नती आप तो जरा, पन पछी आखू टोडू, पोता ने बारने आवी ने उभू छे, मैंने लागियू बदा गौंगाट थवा माड़या, बारना ठोकवा माड़या लोको, इटले बार आवे चे, जुए चे, आने स सामें पछी आम लाल गूम आखो वाला गंजेरियों पन होया, थायों कि आवी बने वाजे, आजे आपनों गडो लाडवो थाय जवानू, डड़यों नती आमानास, जो सामें टोडू छे, आ बजू एकलों छे, नर्मद नू मुल्या आटला माटे चे, शू करी रहों छे, अने पूछू बदा ने शू छे, पाची तो बदा कहवा माटियों कि तु आ शास्त्र विरुद वाद करी रहों छे, तु जाद जादनों पाची तो, अने नर्मद ए वकते ए टोडानी सामें पंदर-वीस मिनिट सुधी एक वक्तविया आपे चे ने वू असर का रख के ब प्रभाव ए वकते किकलो हशे एनी तो कल्पनाज आपने करवी पड़े, और आ नर्मद ने हवे आपने बूलवा माडिया ची या आपने देखातो नदी क्या खुआ ही गयो, पन हतो आपनों आहीं, एनी प्रतिती आपने आपने अवा अने एक प्रसंगों ने आदार थाए तो विद्वा पुनर विवाहनु एक आंदोलन ने शरू करियो मित्रों नी साथे, और अने थायू यहू के किटलाक विदूर मित्रों और किटली कावी विद्वा थाए लिए कन्याओना संपर्क करया, इमना वड़ी लो तो मानेत नहीं आपदू, तैयारत ना था, किटलाक विद्वा तैयार था, कि तमें बदा जवाबदारी लेता हो, तो पुनर लगन करवा तैयार था, पन जोखा मेटलू, जो जाहर था जाए प्रजा महत हो, तो मुश्केली पड़े, बदू खानगीर हो जोई है, और नर्मत पोता ना एक मित्र ने पन तैयार करे था यह विदूर हो था, अब तो आंदोलन चालतु हो तो तो तेरा बदा बेगा था ही नहीं कि करी नाखवा माटे सक्री यह था, विदूर शो ने कि थाया चो नहीं तो चालो अवे साहस करो, जुकाओ आमा, और नक्की करिए हो एक जगह, एक मंदीर मा आखो प्रसंग आपड कि अरे बालीका पंण, थायओ कि पहला मित्र न आ आवया, हसकी कहए, विदूरे कि नहीं तो आउट शुकरू, तो जाहर था यह लोगों सामें आरी तो आवीच हुए, तो मोदे जानता थाया, अवे नहीं प्र नमारा आवया आ से रहरे हुआ, आपड़े बात कर शे, उं हुँ आ प्रक्रिया मा जोडाओ, आ विदी मा जोडाओ, ए पहला मारी पत्नी ने पुछियाओ, बोटी बात तो आचे, और दाई नी ये सम्मती लेवा जाईचे, और पहली तो हती दाई, आपे से सम्मती, और आमें जानती थी के नहीं आप उतोय करवन होंचे, तो आमाटे अलखामना थाऊ, दापन, तो आमाई जाना विजडम लगिव जाना बार, दापन तो अनेक तबक के अनेक रीते बतावी शकाए, पन मोटी बाते चे के सम्मती लेवा गयो पत्नी ने, और ये बीजू, ये विद्वा, पुनर लगना, पोते जाते दाखलों बैसा के आरे, गरमा थी करियो, आ बीजू अहीं थी करियो, क्यामके नहीं तर कोई पन कहने तमारा गरमा दाखलों बैसाणों ने, तो आप करियो वेने, और पच्छी पन एक लगना थायू जा बीजू, तो चार लगनों थाया चे ना, एक तो दिवन गत गुलाब, पन पच्छी तरने पत्नियों लाबा समय सोधी हयात चे, और बैना घर तो सरस्वती मंदिर नी सामें बै जुदा जुदा आपने तया आमलिरान मा हता, अत्यार चेके नहीं खबर नहीं कई परिस्तिती चे, पन बनने माटे एक जुदा घर राख्या हता, तो आवी व्यवस्था नर्मद करे लिए मान भेर राख्या चे, आ उपरांपन गणिवार रेना इस सिवाईपने ने लख्यू चे, मारे एक गाला मा बे बीजी कुलबंती स्रीयो साथे स्नेह बंदायो, चार ने बे चाहो, तो आ बदू छे नर्मद ना जीवन मा, सूर्ती लालो हतो ने, आज एक प्रगट करी चे, एमानी नर्मद नी पन आ प्रकार नी हती, मुंबई गयो चे त्यारे मित्रो नी साथे गणिकाओने त्यां ये गयो चे, एन लख्यू चे यह थोड़ो समय मारी पहली पत्नी ना आउसान पची मुंबई आवयो पची वेश्य आओने त्यां पन गयो चे, छुपावियो नथी अने, अने चाच्छता आपने आजे नर्मद उपर तिरस्कार नथी ततो ये मोटिवाज चे आपनी चे, आपनी मानसिक्ता नी, अने ये मानसिक्ता केलव आमा नर्मद नी बुमिका बहुँच मुट्टी चे, सेंस अब एक्सेप्टन्स उभू करवू समाज मा, आ नानिसुनी जवाबदारी न थी, स्विक्रुती नो भाव उभू करवू, बहुच अगुरू काम चे, जे नर्मद पोताना दाखलाती पुरुवार करियू, और पचि गणालो को ये मा वर्षों सुधी, सदियों सुध गणालो को ये दिशामा काम करियू चे, तो आपने ए बातने स्विकारी ये चे है, बाजती वकते, सांबलती वकते, आने होई आउपन, होई एवू मानुष्याना संदर्भुमा स्विकार भूज पड़े, एवू आत्म कथा आपने शिखावती होई चे, वी किटली ए आत् नहीं, रेवन्यू स्टेंप माजता हो ये तो आपने जूदो जानू बहुत है, साहिर लुद्यानमी साथे परणवू हतू, अम्रूता प्रीतम ने, ना परणी शक्या, पर लो आउटो गेर, एने पानी पिबलाववानों, ग्लास, गर्म, जूदो रखा तो आप अधीच खबर हती, पन नथी थाई शक्य हुए, ए प्रेम ने, ए पच्छी नों पती स्विकारी ने चाले चे, जे एनों स्विकार करे चेनी बदी मरियादा हो साथे का भीजानी प्रेमी का हती, अने ए बहुत मोटो चित्रकार, इम्रोज, जे अम्रूता ने स्विकारे चे, तो आवी आत्म कथा हुँ आची ने, कि आप पन होए, अने चता व्यक्ति महान होए, पोट-पोता ना क्षित्र मां, पोट-पोता नी रीते, एने जे करिव होए, ए अपूर्व होए, जे आपना जेवा सामानिया मनुशियों ना करी सके, तो ए पन अभी रचनाव द्वारा प तोड़ा मित्रों चे, मैं कहुँ एम मुर्ति पूजा नो शरू आत्मा विरोधी चे, पन जेम जेम समय जाई चे, एम पाचो एने स्विकार्तों पन जाई चे, एटलुद नहीं, दयानन सरस्वती प्रतिय बहु जादर चे एने, एटले तो मुर्ति पूजा नो विरोधी पची एक वार एने उन लागवा माड़े चे, के लोको आ दयानन सरस्वती जेवाजे आरिय समाज ना साधू हो छे, एने तो देवनी जेम पूजे चे, अनुयाईयो, एना अनुयाईयो थाई, जे फॉलोवर्स थाई, जे पूरे पूरा भक्ति बहु पूर्वक, तो एपन शू मूर्ति पूजाना थाई, नर्मद तो तर्क मा तो बहुझ मजबूत चे या, तो के छे ना आवे हूं तमारा संप्रदाय मा मानतो न थी, और पूते मूर्ति पूजाने ध्यानस्त थवा माटे, एकाग्रता विक्षा हुआ माटे, स्विकार्तो थायो चे उत्तरा वस् आपना धर्ममा जे कहीं हतु, छिल्ला प्रकरनमा ये लखे छे, और जे कहीं छे, एकलू अद्भूत ने, एकलू अपूर्व छे, आपना मनिश्रियों ये विचार करें हतो ये, कि एने साव फगावी देवा यहूं न थी, ये तत्वग्नान पड़ेलू चे वेदों माँ, के उपनिशदों माँ, ये तो आजे पन इटलीज बहू मुल्यता प्रस्थापित करी रहूं छे, तो ठरे छे, पन शरू आत्मा तो जट डॉली नाखोरे, मन जल थंब तएला, बदू डॉली नाखों छे, वेर विखेर करी देवूं छे, अर आजक्ता करी देवीं छे, ये अर्थी करी ने एमांतीच कशुप नव निर्वान थाई शके, तो आ, आ उधा माँ पन एनी आखी आ आत्मकथा माँ आपने देखाई छे, एने गुरुओं मां कितला अनिष्टों जोया, ए गाला ना जे, आकी गुरु सांस्ता छे आपने तेया तो, पन जेते समय बदलात आती रही से, एना समय मां कितला गुरु ओ, एने बहुच विलासी लागया, एनी वातों पन परजा मां चर्चावा लागी, एले नर्मद ने एना मित्रों ने थाईू का आनी खात्री तो करवी जोया, करेकर आवू छे के नहीं, और आम करता-करता, आ दर्मियान एने एक सा करी दिदू से, एने थायो कि लोकोशुदी बात पोचाड भी हसे, तो कोई चौपान यू जोई से, जेती करी ने लोकोशुदी बात पहुंचे, और एने एने सप्टेम्बर मां चरू करी हो चे, कम सप्टेम्बर चे ना, 63 ना सप्टेम्बर मां एने डांडियो नामनू सामईक शरू करी हो, अवे आ डांडियो नाम बहु महत वनूँचे, पहला तो कयो नामकरन करवू, एने आंगे मित्रों मां चर्चा जाली, पजी तो संस्कुरूत चोदी बाले शरू आत्मा तो, कोई पत्रिकानू नाम आप पुफ होई तो, शू करवू एनू, पड़ के मेल नौत पड़ तो, बहु अगरू लागे हूँ लागेू, तयारे नर्मद नाय बीजा एक मित्रे आ शिर्चक आपियो, आ शिर्चक नर्मद न थी आपियो, डांडियो शिर्चक आपनारो नर्मद न थी, एने कयो, के एने बदले नथारू नाम राखी ने सारा काम करवा एवू, जो मानता हो, तो डांडियो नाम राखो, और ने नाम करण करें नगिंदास मार्फतिया है, नगिंदास तुल्जा शंकर मार्फतिया, जैने पहलू मौलिक नाटक लख्यो गुलाब नमनू, ए माना से आ नाम आ जरू करें, डांडियो ना आपने तियां बेत्रन अर्थो छे, सूरत मा तो अधि लगबग 60-30 वर्ष पहला डांडियो निकलता सवार मा, श्रीयालामा खास, डगलो डगलो थाए चे, श्रीयालो वई जाए चे, गाता काता, डोल वगारता जाए, अने निकलता होई, मोटे एक डांडियो अधिले डंड, हाथियार तरीके काम लागे, डंड तरीके काम लागे, इँलला बे अर्थ तो हथा, पर थीज़ो एक बाउज महत्वनों अर्थ चे जा टोलकी ने लागू पड़ेवो य तो यह सा बदी, यतो दांड, बदी पदा, तोहनों आ नान ना नते ह आपनने अत्यारे कल्पना नती आओ ती का शूत है आखो समाज सामे होए और एक विद्रोही एमाती उबो थातो होए तो एने कयो मुकाबलों करवो पड़े, मौब लिंचिंग थाए, सेलू नती, और पोता ना मानासों नो सामनों करवो तो साथी अगरो छे, ये धिज्ये नर्मद करयो चे, पोता नी गनाती, गनाती बार मुकाईलो आतो, एक मित्र आवकते आ समय परदेश जयी रया हाथा, नर्मद ना, ए प्रकरन पन छे, आत्मकथा मा, ए पन एक मोटा सुधारक हाथा, प्रार्थना समाज साथे संकलायला ए जमानमा, आ प्रार्थ प्रार्थना समाज, ब्रह्म समाज, आरिय समाज, आवधी आगाला नी प्रवृत्ति हो चे, आगल पाचल नी, और बद्धा पाचल समाज सब्द चे, प्रार्थना होय, समाज पाचल चे, आरिय होय, पाचल समाज सब्द चे, ब्रह्म पाचल समाज सब्द चे, ब्रह्म समा प्रार्थना समाज, आरिय समाज, तो यह प्रार्थना समाजी हता, मित्र, और अने एमने परदेश जवानु निमंत्रन मलियू और गया जवानी था, पहला तो जवा मागता था, और नागर जनाति यह विरोध करयो, यह नागर हता पाचा, नहीं जवाए के जह जो जशो तो गनाति भार मुकाशो, और गनाति भार मुकावू ए जमाना मा अटले मृत्यो दंड, बालको ने पलनावी ना शको, बीजा व्योहारो बन थाई जाए, नानी सुनी सजान होती हा, गनाति भार मुकावू एटले, और छता नर्मदे कहिए के तमें चिंताना करो बलगी अने गया परदेश, अने आवया त्यारे पहला नर्मद नथी जतो, सन्मान करवानू अने थोड़ू बोजन नी व्यवस्थार आखेली हमने, मैपतराम निलकंथ, अजे जनार व्यक्ति हती है, मैपतराम निलकंथ, ये पन बहुँ सुषिक्षित परिवार ने आमनी तो, य ये परिवार मती तो पहली ग्रेजुएट कनिया मली चा आपने आगल जता, गुजरात नहीं, तो आवा परिवार ना माना सुए, तो पहला तो नथी गयो, पन बदा लोगोगोई गोठी हो के तमे बहुचार जाज यो एटले नर्मत केचे को आवी जैश, पछी बलेने जया हon गनाती बार साहalnya के मुखेह है, मुखेंपन करा थोड़ो वकत, पन पछी ये этमैपत राम स hear प्रायस्चित कराँवामें, प्राय löें नहीयही प्रायस्चित करवानू, पररायस प्रायस्चित करें है क।ентов की परिवार भिवारो, परिजाओ फिवारेतके बिवारो प वित्रो ये पसंद करियो. आम तो त्रन नन्नाओ कह वाता. सूरत न त्रन नन्नाओ, न नाम थी शरू थानारा. नर्मद, नवलराम, नन्द शंकर. नन्द शंकर ने वच्चे नर्मद साथे थोड़ा वाधो पड़े होचे. मित्रो होई, येटले क्याक्याक थोड़ा वाधा पड़े. कई नर्मद नाओ कोई रचनाओ नी नन्द शंकर टिका पण करी होई. तो क्यारेक नर्मद अकळातों पण खरो. खोटी रीते करी होई. आमा कई मित्रों नो कई नकी नहीं ये शू कर से, ये नन्द शंकर टिका करी से. तो आरेक पत्र लखे चे नर्मद. नन्द शंकर ने एक पत्र लखे होचे. कि तमारो मारे माटे स्वर्ग करता हूंचो, कि पाताल जेटलो नीचो विचार पण होई, तमे मारा कटर बेरी हो, किस नहीं हो, तो पन तमारा शेर नो हूं एक क्यरेक्टर चाहूं। तब एक बले न माने मारे मारे माटे गमेते मानों। पन आ शेर नो हूं एक नागरिक चू। क्यरेक्टर शब्द हैनि नो तो नागरिक नो तो खबर हैने। सन्मान निय व्यक्ति थू आ नगर नौ एटलू तो जान जो, हूँ पन जेवते वो न थे, एक क्यरेक्टर थू, और आम चरीत्र शब्द वापरिये चे यह अर्थमा नहीं, पन आवी एक मजबूत आए, नन्शंकर साथे ना पत्रों मा थे, तो थयू छा हूँ, थोड़ा मि आजू यह पन रहा चे, पन तो है, नर्मद ने लोकोई चाहे हो चे यहाँ, कितला बदानो एने प्रेम मले हो चे, आ गाला मा एनी मोटी स्पर्धा दल्पत राम साते हती, एक आखु प्रकरन छे, नर्मद दल्पत स्पर्धा नो आत्म कथा मा, दल्पत राम बहुझ मोटा नर्मद मा कहीं नती मालियो, लोको यह मफद सांबलियो, यह उखे पन चे, पन के जए दल्पत राम तो पाचे उग्रावी पन शकता, आने करी ते, ब्रह्मन अत्व निभा होता है मैं किया यहाँ, तो आने कितलीक वार के नर्मद सांबले, नर्मद लखे शे किए दल्पत नर्मद ना चंद के चे मने बराबर नती लागता, खास करी नहीं, मातरा मेल मा दल्पत राम क्यारेक भूज गरबड करता होई, यह उखे नर्मद लखे लागवा माडियो, अक्षर मेल नर्मद संस्कृत माती शिखी गयो चे, एने मातरा मेल शिखवा चे, एना प्रायत न करी रहे होचे, खासा प्रायत न करया चे, दल्पत राम जें चंद शिखवा माटे भूज गयेला, यह विगत चे आमा, त्यारे नर्मद ने इच्छा थाई चे के लागवने हूँ पन भूज मा जाऊं और मातरा मेल चंद शिखियावू, कवी ता करवी होई ते एम नेम न होई चे, बांची चे बदी, तो के आपडी भाषा माँ पन सब्दकोष होवू जोई है, अने चंदों पन पुस्तक होवू जोई है, अवे आ पुस्तक क्या जूनी कोई व्यक्ति वो पासे पड़िव होई तो यहने शोधवू चे, संस्कृत मा मातरा मेल वेशे कशू ना म पुस्तक होई। तहां कोई कहेंने समाचा रापया के गोर्दन नामना एक कडियाने गेर चंद रतना वली नामनू पुस्तक चे, कडियाने चंद नू शू काम होई आपनने आजे ही खबर नती पड़ती, पन एने क्या वडी लोय आप्यू हतु, बार्षा मा एक पुस्तक प्रत सच्वाहिली हती। तो शरु आत्मा तो पहलो कडियो ना पाड़े चे, कि ना तो मारा बापदादा नी मोडी चे, हमने मने आपे लू पुस्तक चे, हो नहीं आपू, अमुल लिया चे मारे माटे तो, तो नर्मत शरु आत्मा के चे, कि तो एक काम कर, हूँ थोड़ा तो छाए तो आवि ने बही रहने लेखी जाओ, तो तो वहा दो चे नकल कडियो तो नहीं तो थोड़ा दिवस पिला पाड़े के वू करो तो मने वहा दो नदी पाना पाना नंध ठेन धन रग जो पन उतारो करी जाओ, तो अधना घयो थोड़ा दिवस है, पत्शी काई प शब्द कोश करवो छे एक, छंदनों पुस्तक करियो, जे नर्म पिंगल तरीके जानी तो छे, ये नाम पन छे, अपनी आत्मकथा में नाम छे, नर्म पिंगल, पची था यू के कोश करिये, नर्म कोश तरीके जे पंची जानी तो छे, अवे नर्म कोश करवा बैठो छे त्य तो सौराष्ट्रा मां के उत्तर गुज्रात मां आप पदा अर्थ मां तियां कयो शब्द वपरात हो आशे। आने एक समानार्थी सब्दों चैने जुदा उधा प्रदेश मा जुदा उधा उधा शब्दों बुलाई चैने एक अज वस्तु माठे तो चालो ने शोदिये के जिए शू करवू जोई है एने भी आपक करवो हतो शब्दकोष पहला तो मुश्केली मा मुखायो पत्रों आपकेल ना पड़े हो कोई यह पची नवा शब्दों आपया हो यह उधायो नहीं कि यह लोगों आपना परियाई खबर ना होए इटले पची आने एक बीजु काम करियो पोताना चित्रकार मित्रों ने तेते पदार्थों ना चित्रों बना हुआ माटे बैसाड़े हो अन की ढि आतषता आकलो परिश्रम करीने एपनों पहलो कोश बनावे हो नर्मकोश आब अब द्दू आत्म कथा अब अदानी जोडे-जोडे मातर संसार- êशुदार नति कर्वो साहित्य ने सम्रुद्धि करव्यो उछे बाषा ने सम्रुद्ध्य करवीछ आनि एकला माठ्य कि बाशा सम्रुद्ध तरसे तो संस्कूती सम्रुद्ध तरसे, जे प्रजा सारी के साची बाशा नती बोलती ए जल्दी सम्रुद्ध नती तथी देवाद उखाडती हुई से, एक वार आ जो फावी जाये बाग विवेक ज 대न कहिवा है इसे, संस्कूत मां, महिम बटे आपेल संगना चे बाग विवेक ए जो आवे तो आपवाप संस्कृती सुद्रे चे तो आ नर्मत जानतो हतो तो इतला माटे आखो कोश बनाव वानू काम करे चे पिला माराजो नी बात अजू आपने बाकी राखी चे जो यू है ने के घणा माराजो अनेक प्रकार ना विलाश मा प आलच वाला था ही गया चे इटले हैंने लखवा नू शरू करियो डांडियों मा आपने डांडियों मा थी बची तिया गया हता अवे आ लखानों सांबली ने वैश्नवो और वैश्नव माराजो गुश से थाया कि आ तो ना चले आपना आपना संप्रदाई ने बदनाम करे अपनी संप्रदाई ने बदनाम करे चे शंतो नी संप्रदाई तो यह तो बंद कराऊ वो जो ही है इले पे पड़कार फंके चे नर्मद ने यह समय ना एक महराज नर्मद ने न मित्रों ने प्रश्न पूछे चे कि शूता में वह मानों चो कि वेदो इश्वर लखिया चे काशोटी कर falling वे जो जैहरma वीवाद करवानो पढड़का रा पयो। ये वक्ति तो धर्मचर्चा करचर वो जाहरमा पन्ठ थढ दिए तो जाहरमा दोपर को में नहीं बच्चे डफ पर चालती। अवे आज जोखम तो बहुच मोटू हातू, जाहर मां पढ़कार आपयों कि आद दिव से आज अगिया है चट्चा करवा माटे आओ, नर्मत कैसे जवू तो पड़े, आपने पढ़कार आपयों छेहले, ना जाईये तो ना चले, करसंदास मूल जी एमना खास मित्र एक यह आपयों कि चालो आपड़े एक यह लगता आप आपरकारना लेखो करता हाता, अने बनने जनाए एक दिवस नक्की करें, महाराज आप एला मुहूर्थ प्रमाने, महाराज बैठा हाता बदा आनुयाई हो साथे, कोई महाराज एकला बागियत निकलता होई छे, अने लाग् नर्मद ने के आज जोखम तो मोटू छे, फरी पाच तोलू सामे छे, अने आप ये निकलवा मागता हाता, नर्मद ने करसंदास मूल जी, थायू एवो के करसंदास ने एकाएक ताव आवे छे, निकली ना शकेवू थाई छे, इटले संदेश हो मोकले छे के महाराज तो नहीं आवाए, शू करीश हो आपने, नर्मद केचे तू चिंता ना करूँ तो जैईशज पड़कार लिदो छे, आपने तो जाउच पड़े केचे, आपने जाहर माँ चर्चा करीश हो, पन जोडे किसंदास नामना एक भावा ने लेतो कहे हो छे, जे कुस्ती बाजा तो प्रखाडा में काम कर्या करता हो तो आपने लाईने कहे हो छे, एक टोड़ा ने पहुची वाले हो तो हतो नहीं, एक किसंदास मना, एक मल्दनू काम नहीं टोड़ा सामें, एने शू करवानू हो तो, आवी कोईक परिस्थिती ता है, त्यारे नर्मद ने खेंची ने उज जदुनाजी माराज, ये नान लख्यू छे नर्मद ने आठमो प्रकरण छे, आत्मकथा नुए, विराम, आठमो विराम, बहुझ महत्वनों, सांस्कृतिक इतियासनी दुष्टी है, आ विराम बहुझ महत्वनों छे, कोई पन आत्मकथा महत्वनों सांस्कृतिक आपने बराबर याद राखो। यह आत्म कथा पोता ना यूग नू के पोता ना समय नू चित्र ना आपती होये तो यह इखली इलामी टकती नाथी, क्यों कि कोई पन व्यक्ति एना जमानानू संतान चे। एकली व्यक्ति थी नती था तो आखा जमाना ये एना घरतर मा फालो आपयो चे। साथे रही ने के सामे रही ने पन एना समय संदर्भनू बहुझ मोटू मूलिया चे। ए जो ना थवानू होये तो आत्म कथा मोटी नती थाती। इकली आमाती आपने ए इस आखो समय आपनी सामय उभो थाई चे क्यों समय हसे हा तो क्यों समय हा चेवा अंध् एक पतनित्म Не स्वाड़ आषिया। जेत जेटे समय नी बदल पर श्रतितिया आवती। नी राजाओने तोcemह स्वू आटो ही आपणने वक्पर आपकों讲त डिए तो है पतनियों सिर्धारी असे बहुते। इतलुद नहीं हारेला राजाओनी पत्नियों पन एमनी पत्नियों थे जती राजवियों मा तो तो ये बदलाती परिष्थिती प्रमाने रिवाजों बदलाई छे तो ये मा एक गाला मा पन आपने आवोश समाज हतो ये चित्र मले छे हजू बहुज परिष्कृत नथी था यो समय दिमे दिमे सुधर तो जाई से पन ए बिजांकूर नर्मद मा छे एने जे बीज निक्षेप करे हो एने कारणे आपने आवी सम्रुद्दीना वट व्रुक्ष सुदी पहुंचिया छी है तो आत्मकथानी आवी एक मोटी भूमी क सुद्दा होई छे जीवन कथा माउँ नाथी सांस्कृतिक दस्तावेत्तो ए पण छे व्यक्तिनू जीवन पण प्रेडक होई छे कई व्यक्तियो नी आत्मकथा आपने वाँची शु आपणा जीवानी कोण वाच छे पन कोई महान व्यक्ति हासे जैने पोताना क्षित्र मां कोई मुल्यवान काम करियू हसे। एपची रमत गमत नू होए, जाहेर जीवन नू होए, राजकारण नू होए। एवी व्यक्ति नी आत्मकथाओ वदारे वंचाई चे अने एज व्यक्ति ने लखवानों वदारे अधिकार पन छे। कि कया संगर आज थी आ व्यक्ति आज थाने पोची। कितलाक पची एमा थी व्यावसाईक हेतू उपन सिद्ध करेचे। कमानी करवा माटे पन लखेचे। कोई अभिनेत्री नी क्यारे आप्रकार नी आत्मकथाओ वे त्यारे एनो मूल आशे कमानी करी रेवान होई चे। मार्केट व आत्मकथा नी बजार किम्मत ना होई। बजार किम्मत आवी लोग परी सामगरी नी होई। सामगरी ज केवाई आत्मकथा होई नती होती। पन क्यारे एक सुंदर वस्तु आउती होई। जमके कानन बाला नी आत्मकथा वाँची है। के जूथी का रे नी आत्मकथा वाँ तो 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 किटलो संगस करती हो इचे किमके गावानीजमन नहीं हती, गाइशका तो नहीं जाहर मां, तो अभी व्यक्तियों कई हिंमत थी और परीवार ना कया टेका थी तेहां सुधी पहुंची है इजादों मां आपने बहुत रस पढ़तो हो इचे, ले प्रारंबक काम जे आत्म कथा हमेशा अधूरी होई, आपन आपने याद राखवाजे हूँचे, जीवन कथा पूरी होई, कोई पन व्यक्ति ना जीवन ने आपने जन्मति मादी ने मृत्तियों सुधी नो आले की शकिये, पन आत्म कथा कदी सामग्री नी रिते पूरी ना होई, एक तो मानस जाह शुधी लकाहिए त७ंग्री ने यह होई, छेला सुधी नी लख्तो आ हमारो छेलो स्वास चाली रहये होँचे, एं करी ना आत्म कथा मा आओ करता, फूल नी आत्म कथा माओ करता, नी आत्म कथा आवी होई, तो आपने करी एक मारा उपर ती ताइयर पसार तही गई इटला माटे के एने पची खासो संगर्ष करवो पड़े जीवन में, एने संकल्ब करे लो, आज ती हूँ तारे खोले चाऊँ, बनवू, कमावू अने बाईरी करवी ये सव आननने माटे चे, मने जारे पदो लखवाती आनन मले चे, त्यारे तो हूँ एज करीश, पन पची नौकरी करवी पड़ी चे, टकी नती शक्यों अनन नियम, लाचारी एकली बदी ये परिवार नू पूरू नोतू थातू, त्रंतन चार्चार नू क्या थी था है, जे शंकर नाम नू एक बालक पंचे, सभी ता नाम ने पतनी था येलो, एनी साथे तो ये तो निकले मॉंबई जवा माटे, तो अगरू काम हातू, तो ये घर मादे चे पोतानू, उची ना पईसा लईने थोड़ा, मित्रो पासी ती लईने, थोड़ू के कविता माती, कोश माती कमायो थे, कोश माती ने पंपिंगल माती कमायो थे, कोश मा थे ने नुक्सान तहेलू, कोश आनी खुमारी येटली हादी के कोश एने एमने अर्पन करयो, आखो, आपन हतू पाचू, के तमे मने वचनापियो हतू, कोश तमने हूँ अर्पन करूचू, बले तमे मने शहाई बुद नती थाई शक्या, तो आउ बदू तो, आबदू आपने एस समय माती मले चे, पन अ प्रदूरी चे मैं कहूँ एम, तेतरिस वर्ष पची एने लखवानों समय नती, बीजू गणू लख्यू छे एने, धर्म विचार नामनू पुस्तक करयो, राज्यरंग करयो, पिंगल करयो, कोश करयो, नर्म गध्य नर्म कवीता करी, आब बदू करवू हतू एकले एने, आ तेतरिस वर्ष ने पुतानी वार्त, मारी हकिकत, अटलूज करयो, अने अनेक तळपदा शब्दों छे, मैं कहूँ नर्म जहां सोचे, एक जिगा ये शिक्षन पद्धती नी तूलना करे छे, पश्चिम नी औने भारत नी के भी हती है, पुते तो आमली रान मा बढ़े चाने वाईदिक परमपरा मा ने सुमूरूती साथे, अने अंग्रेजी पद्धती अने मन्मानाती बैष्ती, नभी आवी है छे, तो कहे चे के, अत्यारनी पद्धती चे फुष-ुषनी न चिछल्ली चे, अंग्रेजी पद्धती चे जे शिक्षन्नी फुष-ुषनी, आपने चिंखले ये चिंखल्ली उपर चल्ली तो अवाप्रायोगः खरया चेंगे तो ये ना तो ये ने संस्क्रुत निधर्शन आतू है, mobile आतू, ना तो ये अंग्रेजी निधर्शन आतू, ंग्रेजों अनुगाटर ही चाह है, पड़ी है, पने बदले मात्र- गुजरा आत्मकथाना माध्यम थी, आपन एक मोटी भुमी का मोटू प्रदान नर्मदनी साथे चोड़ाएलू छे, प्रारंबना आयोष्यना वर्षोनी वात आत्मकथा मा नती थाई शकती, विजाने पूछी न थाए, माता पिता के ये तो साचुना पन होए, बालको भी से मोटी करता है माता पिता, किकला वर्षे बूलता थाई गाईला ने चालता थाई गाईला, पन व्यक्ति नी स्मुरुती मा पहला चार-पांच वर्ष नी भीगत आवीद नती शकती, स्मुरुती कोश विक्सया मती होता, ये छोड़ी देवू पड़े छे, इटले आने आत्मकथा होने टौर्सो के वाई हैं, टौर्षो चाह, कबंद, जैने माथा नो भाख पढणना ओ याने फजी खाई ऑउ धर होु रिले शरुवात ना वर्षो ना हो आए, पाचल ना वर्षो ना होए, सामग्री अदूरी छाह है मां, पने इनो वड़ी वो नहीं कि आत्मकथा तरीके परिपूर्ण ना होए, इस संपूर्ण कलाकृती होए, ए थाई शके, बले ओची सामगरी थे, पन सुन्दर आकृती, सुन्दर आयोजन, कोई चौकस प्रकारनी पद्धती, सरस्भाषा प्रबंधन, अब दुझ चरित्र निर्मान, पोतानो मुकाबलो करवो अहंकार विना, पोतानो हूँ छवाई न जाये, अने धंकाई पन न जाये, बनने वच्चे नो विवेक दाखावो, आप बहुच कसो टीनू काम छे, यह जीवन करता करता बहुच अगुरू, यह वुँ आ स्वरूप छे, अने जेनो प्रारंब आपन ने नर्मदे करिया आपयों, यह वी बावन कथा हो, आपने इची है कि आपन बावन बाहरा बनावे, बावन बाहरा एटले नत्वज्ञह नी, नत्वज्ञह नी नत्वज्ञह, ब्रह्मने जानना राओने माटे बावन बाहरों शब्लद वपराये छे, यह बावन अक्षरह नी पकरवाना आवे oua तत ये ब्रह्मनु तत्व, निरक्षर, निरक्षर पना केवाई, अक्षर वगर्नु, जे शब्दों नी कोई पकडमाना आवे, आ प्रकार्ना जार संपर्तमा आविशू, क्यारे आपने ख्याल आऊशे कि केटली अद्बुत वातो, आ आत्मकथा कारों करीचे, बदा कलाकारों नाती, शाहित्यकारों नाती, एवी एवी व्यक्तियों नी बहुँच अद्बुत आत्मकथा हुआ, आपने मली चे, अने ये प्रकल्प स्विकार्यों चे, गोविन काकाय, अने, कमलेश भाई, तेजल बेन, बदा साथी मित्रों है, मने ता बदा बदा बात करता दना फोन आत्यारे बहुँच मज़ा पड़ती थी, कि केटलू संयोजन मित्रों है टकावी राखियो चे, अने एक उद्योगपती ने आश हुझे, जैने नफा तोटा मा रहस होई बदा रहे, आम तो तोटा नू काम चे आ, पर एने आ रहस पड़ता होई, तो बहुँच मोटू एक सांस्कृतिक काम आ, एसार के फाउंडेशन करी रही हुचे, अने मने आमा जोड़ जात मने आनन था हुझे गणू शिखवा मले हुझे, आरी ते अने अप वाद तो सूरतने लिदेज करे हुचे, बाकि तो पंचो तेरमू वर्स था हुझे आरे संकल्प करे लो के अवे ब अवाद चालतो हुए, हाथ पक चालता हुए, तेरे अठकी जही है, तो आपनने संतोष था है के पाछी पाछल ना वर्सों मा डिप्रेशन ना आवे, एम मानीन है आ भूमी का पसंद करे लिए पन अपवाद राखवा पड़ता हुझे, नियम तोड़वा माटेज हुझे, अने आवो कोई कोई बार तोड़वा मले चे तो आनन था है इसे, तो कुकु आपार सर्वनों, एसर के फाउंडेशन ना, नियम ने पोताना विशे कहिलू के स्त्री, संगीत अने कविता विशे, कविता सिवाए, मुझने ना भावे काई, आए के पोताना विशे, अने वि ये सस्रा ने ठपकवा पोई, तो आटा जमाना मी को आपी सके, इटले इंबत भो भग्याज कोई ना मोई इचे, पे जमाना मा एमने पोते, इना सस्रा ने पर पत्रा लखी ने आकडोस वियक्ता करे हो, ठोटे, ए इसे का एक जो महेती होई तो जा एक टुकमा के सो जड़ आत्मा कथा मा नपी आविगते हो, एक टो नर्मद विशे ना चरित्रों गुजराती बाषा माचे ने आपड़े बदा ही जुवा जुए आत्मा कथा नी बात करिए ते आरे, साथी पर नवल रा मे लखे लों, कवी जीवन नाम नू, नर्मद नू पहलू चरित्र नवल र सवथी उत्तम चरित्र विश्वनाद बट्टे लख्यू चे, पचि मुन्षी ये करियू, नर्मद अर्वाचिनों मा आध्या, ये पन एकलूद सरस्च चरित्र चे, अने पचि विनोध बट्टे जरा मजाकनी लिते, नर्मद एक केरेक्टर नामे करियू, परना चारे ही चरि आपको आपो बहु अगरू नाती, बदा बहु लोको आपता होईजे, क्या आवी क्या वलगाडी, आप मजाक माटे, ये तो करी शक्तो हो, ने, कोई ने पर कहता अचकायो नाती, ये जो योग्या लागियू होई, तो नर्मद ए प्रगट करियू चे, नहीं तर तो आत्मक आपने लई जाए ए समय गाडा माने मुद्दाने आधारित, आपने उठाए कि ये वात फंटाई गई, पने वात फंटाई नहीं, ए वात नी साथे जोडाईली बीजी वात तरत आवी जती हती, आउ आपने बद्दा ये अनू बवियू हशे, ताने माटे तो सौसो सलाम कर पड़े जोरदार ताडियों वगाड़े खूब सुंदर वात. जोष मलीहाबादी नी जे आत्मक था, यादो की बरात एनू शिष्रक थे, एना उपर पाकिस्तान मा प्रतिबंद था ने पजी आपने ते आपने लामा समय सुदी वेचाही ली नहीं, अपने कभी के रंग महल में जो हम गए, पहलो शेर आओ जे, मिस्रो आओ जे, अपने कभी के रंग महल में जो हम गए, आशू टपक पड़े, दरो दिवार देखकर, बुथकाल मा गया, रंग महल, कोई कवार यू जवानू थयू, थयू शू, दरो दिवार, दर्वाजा ने दिवार जोया, आशू टपक पड़े, तो बुथकाल मा जवू पन किटलू कठीन हो अवीज, मननी अंदर जे लाइनों खाली रही छेने, एने भरवा माते, आपने, पोताने, हूने मडवा माते, आवतारे जो, बाववन समवार सुधी मडवानू प्रण मनने आपतारे जो, आवता समवारे कौन आववानू छे, एनी वात थोड़ी कई दो, संगीत मा जेने स्वर सामराग नी कोकीला, आ त्रोन शब्दों बोलाई तो, याद आवे मत्र एकज नाम, अने छे, यस, लता मंगेशकर, लता अलाइफ इन म्यूजिक, यतिंद्र मिश्रानू पुस्तक छे, अने जेनू ट्रांसलीशन इरा पांडे कर्यू छे, अने तेनी प्रस्तूति कर आपड़ी साथे उपस्तित थवा नाचे, शुरी बकुल भाई टेलर, सूरत नू जानितू नाम एकले जने ओडखनी जरूर नाथी, अजी एक संवार जो आगड़ चालिये, तमारी उत्सुकताने थोड़ी वधारू, तो एना पछी ना संवारे, जे साहे ब्यवात करीने, के पश्चीम मां कन्फेशन नी वातों चालती हती, तो लियो टॉल्स्टोई नी आत्मकता कन्फेशन, अनेने रजू करवा माटे पणी इवुज अलगारी व्यक्तित वा आपड़ी साथे उपस्तित थवानू छे, गीतास आनिद्यना भावोकने तो एमनो परिचाई पन छ दीपक भाई सोलिया, तो आवतारे जो, मरतारे जो, सव नो खुब-खुब आ भार, सतिश भाई नो विशेश आ भार, गोविन काका ने आजे अत्रे याद करिये, जो ए होत, तो आपने एमनी पासे थी पन कहीं सांभडते ज आ विशाईन अनुरूप, एमने खुब याद आपिये, आने यूटुब ना माध्यम थी कहें कि अमे तमारी रहा जोई शूँ, हाँ, आने काका नुझे पुस्तक छे, डाइमन्ड सार फोरेवर, एमनी जे आत्म कता छे, आपने सतिश भाई व्याश ने अरपन करिये, एमने भेट आपिये, एने माटे हुँ आमन्त रित करिश, Knowledge Foundation ना ब्रेसिदेंट शुरी कमलेश भाई यागनिक ने के आप सर एमने पुस्तक आपो, ने आपने बदा आज, ताडियोंनों गड़गडाट करी, आज ना करे करमने, आज ना सत्रने समाप्त करी, मडिशू आउता सुम्वारे,